Welcome to Foodnmommy. आज की हमारी रेसिपी है डबल कढ़ाई केक, जिसे हम बेक भी कढ़ाई में करेंगे और मोल्ड में भी कढ़ाई यूज करेंगे। रेसिपी का नाम है Mawa Rabdi Cake। ये बहुत ही स्पेशल और यूनिक रेसिपी है। indo western fusion में मैं कह सकती हूँ कि ये एक क्लासिक रेसिपी है, सो do try it. सबसे पहले हम केक बनाएंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर दो टेबलस्पून जितना घी लिया है। इस तरह का थीजा हुआ घी लेंगे हम। उसमें मैंने डाला है एक चम्मच पाउडर्ड शुगर। इसे हम कर देंगे अच्छे से मिक्स। इसे हमें तब तक मिक्स करना है जब तक कि इसका कलर थोड़ा सा वाइट और ये थोड़ा सा फ्लफी हो जाए। इसमें हम ऐड करेंगे वन टीस्पून जितना ऑयल। उसी के साथ हम इसमें ऐड कर रहे हैं थ्री फोर्थ कप जितना दही। Give it a good mix. अब बारी है ड्राई इंग्रेडिएंट्स की। उसके लिए एक कप मैदा, वन टीस्पून जितना बेकिंग पाउडर, वन थर्ड टीस्पून जितना बेकिंग सोडा या इनो, उन सबको हम कर देंगे सिव। यहाँ पर मैंने आधा कप जितना मावा लिया है। इसे हम अच्छा बारीक ग्रेट कर लेंगे। एकदम बारीक हमें इस तरह से इसे ग्रेट करना है। मावा हमारा इस इंग्री-, इस केक का की इंग्रेडिएंट है। अब हमारे लिक्विड में हम हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को कर देंगे मिक्स और उसी के साथ मैं इसमें फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ थोड़ा सा इलायची पाउडर। इसी के साथ हम इसमें मावा भी मिक्स कर देंगे। इन सबको हमें बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि जो भी सारे इंग्रेडिएंट्स है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। थोड़ा सा इसे लिक्विड बनाने के लिए मैं इसमें वार्म मिल्क ऐड कर रही हूँ, बहुत गर्म भी नहीं। इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें इसकी चाहिए, जो थोड़ी सी फ्लोई है पर बहुत पतली भी नहीं है। अब हम एक कढ़ाई में नमक लेंगे। मेरा ये यूज्ड नमक है। उसके ऊपर हम एक स्टैंड रख देंगे और इसे हम पाँच मिनट के लिए होने देंगे प्री हीट। अब हमारी जो बेक करने वाली कढ़ाई है उसे हम घी से कर लेंगे अच्छे से ग्रीस। उसी के ऊपर हम थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेंगे और हमारा जो बैटर है उसे हम इसमें पोर कर देंगे। बहुत ही इसे टैप ना करें ताकि इसका जो फ्लफीनेस है वो बैठ ना जाए। इस तरह से हम इसे इवन करके थोड़े से आलमंड फ्लेक्स और थोड़े से ड्राइड रोज पेटल्स इसके ऊपर गार्निश कर देंगे। ये लुक के साथ बहुत ही अच्छा टेस्ट भी देते हैं। अब हम इसे हमारी जो प्री हीटेड कढ़ाई है उसी के अंदर रख देंगे और इसे चालीस से पचास मिनट्स के लिए एकदम स्लो आंच पर बेक करेंगे। तो मैंने इसे ढक दिया है। मीनवाइल हम बनाएंगे rabdi. उसके लिए मैंने आधा कप यहाँ पर दूध लिया है। उसमें मैं डाल रही हूँ क्रीम। आप क्रीम या मलाई कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने मिल्क पाउडर लिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा मिल्क डालकर उसकी एक स्लरी बना दी है। हमारे मिल्क को गाढ़ा करने के लिए ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। इसे हम उबलते हुए दूध में डालकर अच्छा सा मिक्स दे देंगे जब तक कि चार पांच अच्छे से उकाले ना आ जाए।
आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा ये मिल्क अब बॉईल होकर रेडी है। फ्लेवर के लिए हम इसमें डाल रहे हैं रोज़ सिरप, और इसी के साथ अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इसमें शुगर भी ऐड कर सकते हैं आपकी स्वीटनेस के हिसाब से। और ये rabdi हमारी तैयार है। हमारा केक भी बेक होकर तैयार है। आप देख सकते हैं ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। इसने चारों ओर से कढ़ाई भी छोड़ दी है। और अब हम इसमें बनाएंगे rabdi का फिलर। तो उसके लिए मैंने एक छोटा सा प्लेट से हम इसकी कर देंगे मार्किंग, और इसी मार्किंग के साथ हम इसमें थोड़ा सा केक को स्पून की मदद से कर देंगे रिमूव। इस तरह से आप देख सकते हैं कि मैंने स्पून की मदद से बीच में केक को कर दिया है रिमूव, और उसी जगह पर हम हमारे बाउल को रखकर उसमें कर देंगे rabdi को पोर, और इसे गार्निश कर देंगे कुछ आलमंड फ्लेक्स और कुछ रोज़ पेटल से। और now you can cherish and enjoy this rabdi Mawa cake. Like और सब्सक्राइब करें इसी तरह की वंडरफुल रेसिपीज़ के लिए। Do try and let me know आपको कैसी लगी। Thank you for watching.